दोस्तों फिर tiger territory में पहुंच गए। अभी शाम का टाइम है, ऊपर आप देख सकते हो, लेकिन ये वो टाइम है जिस टाइम पे tiger निकल जाता है अपने शिकार पर, क्योंकि tiger शिकार करता है शाम के छः बजे से लेकर रात के बारह बजे तक। फिर वो शिफ्ट ख़त्म हो जाती है और उसके बाद सो जाता है। तीन साढ़े तीन बजे फिर उठता है, अगर उसे शिकार नहीं मिला है तो। शिकार मिल गया है तो फिर तो बात ही ख़त्म है। और ये लोग अभी नदी में बैठे हुए हैं, दो आदमी। वो तो tiger जेंटलमैन है, इस बात का सबूत आप देख सकते हो कि ये सामने tiger territory है और ये लोग रात के अंधेरे में नदी में बैठे हैं। अगर tiger जेंटलमैन नहीं होता तो tiger की शिफ्ट अभी ही ख़त्म हो जाती। इस नदी में tiger पानी पीने आता है। ये tiger territory है, यहाँ पे चार tiger हैं टोटल, करीब छः सात किलोमीटर की लंबाई में, चौड़ाई तो काफ़ी है, जिसमें से एक टाइग्रेस और तीन कब्स हैं जो कि बड़े हो चुके हैं, लेकिन अभी उन्होंने अपनी अलग अलग टेरिटरी नहीं बनाई है। लेकिन शिकार करने में माहिर हैं, तो आप उनको बड़ा tiger ही समझिए। तो आप देख रहे हो कि पेड़ कहीं ना कहीं tiger बैठे होंगे, नीचे आदमी शिकार दिख रहा है, लेकिन वो नहीं करता है क्योंकि वो जेंटलमैन है। जब वो घायल हो जाता है, उसके पैरों में चोट लग जाती है, शिकार करने लायक नहीं रहता, भूखा मरने वाला होता है, फिर उसे लगता है मरता क्या ना करता, तो वो सोचता है कि भाई इसे मार दूं, क्योंकि अंदर से बड़ा इरिटेटेड रहता है भूख की वजह से। और जब वो शिकार कर देता है तब उसे मालूम चलता है कि यार मैं इसको मार देता था पहले ही तो बड़ा आसान था, क्योंकि ये तो भागता ही नहीं है, इसकी स्किन भी बड़ी सॉफ्ट है, बाल भी ज़्यादा नहीं है, दांत से आराम से बिल्कुल बोनलेस चिकन की तरह से मिल जाता है। लेकिन जिस हिसाब से इंडिया में tiger हैं, करीब करीब four thousand thirty two six seven तो बड़ों के रिकॉर्ड है, डेढ़ साल तक के बच्चे गिने नहीं गए, उनको गिन लेंगे तो चार हज़ार से ऊपर है। उस हिसाब से ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट इतना ज़्यादा नहीं है इंडिया में। उसका रीज़न है क्योंकि वो जेंटलमैन है। अगर वो बदमाश प्रवृत्ति का होता तो इतने मारता आदमी कि आप कल्पना नहीं कर सकते। मैं आपको अभी रिसेंट के कुछ किस्से बताता हूँ जो अभी मई से लेके ही अभी तक हुए हैं। एक आध मुझे किस्सा याद आ रहा है पीलीभीत का, पुराना है, वो भी बताऊंगा ताकि आप को रिलेट कर सको कि tiger कितना जेंटलमैन है। अभी दोस्तों मई की ही बात है, आ, बिहार के चंपारण डिस्ट्रिक्ट में एक गांव वाले थे, वो अपने सुबह सुबह टॉयलेट के लिए बाहर जाते हैं, तो जो निवासी थे उनकी वाइफ जा रही थी बाहर टॉयलेट के लिए, अचानक से tiger दिख गया। वो चिल्लाई, तो चिल्ला के tiger घबरा के उसने अटैक करने को किया। अटैक करता तो बचती नहीं, उनको लगा कि उन पर अटैक किया है और वो बेहोश हो गई। अब जब ये लेडी बेहोश हो गई तो गांव वाले आसपास के, क्योंकि सबके घर आसपास में ही थे, वो निकल निकल के आए चिल्लाते हुए। तो tiger घबरा गया और tiger को कुछ समझ में नहीं आया, तो वो इनके ही घर में घुस गया जहां से लेडी निकली थी। और इनके तीन बच्चे घर में ही थे। बड़ा बेटा तो जैसे उसने देखा tiger, वो निकल के बाहर भाग गया। दो बच्चे छोटे थे, पांच साल, मतलब वो आठ साल के आसपास था जो भागा। पांच साल और तीन साल के बच्चे अंदर ही रह गए। अब tiger अंदर है और बच्चे अंदर है, लेकिन tiger gentleman है, उसने नुकसान नहीं पहुंचाया बच्चों को। फॉरेस्ट की टीम बुलाई गई, सारे कोशिश करते रहे, लेकिन कोई फायदा नहीं। हाँ, बच्चे भी घर के अंदर हैं, tiger वो चाहता तो कब का शिकार बना लेता उनको, लेकिन वो इसलिए आया ही नहीं था, वो तो अपने किसी और काम के लिए आया था, क्योंकि वो लेडी चिल्ला पड़ी, बेहोश हो गई, इसलिए वो घर के अंदर घुस गया था, क्योंकि गांव वाले आ गए, चिल्लाने लगे और डर गया। अब बार बार क्योंकि बच्चे अंदर थे, फॉरेस्ट की टीम भी आ गई, अब कोशिश की जाने लगी क्या करें, तो जो ऊपर झोपड़ी का जो फूस थी, घास फूस की छत होती है, उससे हटा के किसी तरह से बच्चों को बाहर निकाला गया। अब उस tiger को ट्रैंकुलाइज करने की कोशिश की जाने लगी, क्योंकि वो बाहर जा ही नहीं रहा था। फिर उसको ट्रैंकुलाइज किया गया। पहले तो यह था भाई कि वाल्मीकि tiger reserve में छोड़ा जाएगा, लेकिन फिर उसे ट्रीटमेंट के लिए पटना जू ले गए। तो आप देख रहे हो कि दो बच्चे, पांच साल और तीन साल का बच्चा घर के अंदर हो, tiger घर के अंदर हो, लेकिन उसने किसी को भी चोट नहीं पहुंचाई। तो आप समझ सकते हो कि कितना सभ्य जानवर होता है tiger. उसका पर्पस था कि मैं किसी तरह से निकलूं, क्योंकि वो घबराया हुआ था, बाहर पब्लिक खड़ी थी तो बाहर नहीं निकल रहा था, लेकिन अंदर बच्चे थे, उनको मार भी नहीं था, चाहता तो चिड़चिड़ा के इरिटेट होके मार देता, लेकिन नहीं मारा उसने। अब मैं एक किस्सा मुझे याद आ रहा है दोस्तों पीलीभीत का। पीलीभीत के मुझे कई किस्से याद आ रहे हैं, मैं दूसरा भी आपको सुनाऊंगा। पहले मैं एक बता दूं कि tiger जो गांव वालों का वर्जन है उसके अकॉर्डिंग कुत्ता भागते भागते आया और उसके पीछे पीछे tiger आया। tiger घर में घुस गया, गांव वाले चिल्लाने लगे और फिर भाग के बाहर गए। फिर फॉरेस्ट वालों को सूचना दी। गांव वालों का कहना था कि फॉरेस्ट वाले बहुत देर में आए। जब आए पूरा फिर प्रोटेस्ट भी हुआ कि यहाँ पे, अच्छा जब शोर हुआ तो फिर वो गांव वालों के अकॉर्डिंग tiger भाग गया, अंदर घर में घुसा नहीं रहा वो।
फिर लेकिन जब फॉरेस्ट वालों ने इन्वेस्टिगेट किया, पग मार्क वगैरह देखे, तो ये देखा कि वो tiger नहीं था, लेपर्ड था, जिसको कि गांव वाले tiger बोल रहे थे। तो वो अपना, अब देखिए गाड़ी से मैं यहाँ जा रहा हूँ, वहां से कोई टॉर्च मार रहा है, ये देखिए टॉर्च, या तो उसको कोई जानवर दिख रहा है, क्योंकि मेरी तरफ नहीं मार रहा है, वो उधर चौतरफा मार रहा है, या तो उसको कोई जानवर की आहट आ रही है। देखिए ना, कभी इधर कभी उधर मार रहा है, उसको कोई आवाज आई है और उसके बाद वो ढूंढने की कोशिश कर रहा है कुछ। पक्का लेपर्ड होगा वो, देखो ना टॉर्च हर तरफ मार रहा है, वो पेड़ों के ऊपर मार रहा है, मतलब लेपर्ड आया होगा गांव के उसके जानवरों के चलते और वो पेड़ पे चढ़ गया होगा। देखो ना पेड़ों की तरफ मार रहा है वो, वो ऊपर तक टॉर्च जा रही है। तो ये भी दोस्तों जिस बारे में मैं आपको कुछ जानकारी दे रहा हूँ उसी का एक लाइव एग्जाम्पल है ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट का, कि आदमी के घर में जानवर आया है और वो टॉर्च मार मार के पेड़ के ऊपर नीचे यहाँ वहाँ जहाँ ढूंढने की कोशिश कर रहा है कि क्या चक्कर है। ये भी एग्जाम्पल ही है उस बात का जो मैं आपको बता रहा हूँ। लेफ्ट हैंड साइड में, हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे tiger महाराज है, राइट हैंड साइड में लेपर्ड महाराज है। दोनों की टेरिटरी है, अलग अलग इलाके हैं। लक्ष्मण रेखा ये रोड है जिस जंगल में है लेपर्ड है लेकिन बहुत कम है। सारे उनको पता है कि tiger आ गए हैं, नीचे उतर के बड़ा अलर्ट रहना पड़ता है, तो सारे सारे निकल के इस साइड आ जाते हैं। और tiger की भलमनसाहत ये है कि वो इस रोड को क्रॉस नहीं करता, अपने इलाके में रहता है। उसे पता है कि यहाँ आदमी रहते हैं और मुझे आदमियों के पास नहीं जाना है। ये गाड़ी धूल उड़ा के चली गई, बंद कर दूं। अब दोस्तों एक किस्सा जो मुझे याद आ रहा है, जो कि अगर आपने मेरा पीलीभीत सफारी वाला वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा तो आप देख लेना, पीलीभीत tiger reserve सफारी आगे Vivek Awasthi लिख देना तो वीडियो आ जाएगा। तो उसमें जो ड्राइवर था किताब किताब अली, उसने भी वो किस्सा बताया था। मुझे भी पहले मालूम था, मैंने उसका जिक्र किया था, लेकिन उस आदमी को जानता था तो उससे जो उसने बातचीत की थी उसकी एक्टिंग करके भी उसने बताई थी, थोड़ा कॉमेडी के स्टाइल में, वो आप देखना। तो वो घटना अगर आपको नहीं मालूम तो मैं बताता हूँ कि कोहरे का टाइम था, ठंड के दिन थे और छोटी छोटी दीवारें होती है आंगन की गांव में, तो चूल्हे में अपनी चाय वगैरह बना रहे थे परिवार के लोग और आग भी ताप रहे थे। अचानक से धम्म की आवाज आई, तो इनको लगा क्या चक्कर, कोई कुत्ता, इनको लगा कुत्ता कूदा होगा।
तभी tiger को एहसास हुआ कि यहाँ तो आदमी है, तो डराने के लिए उसने ग्राउल किया। जैसे उसने ग्राउल किया सारे भागे। अब जब भागे तो किसी को कोई लेफ्ट जा रहा है, कोई राइट राइट जा रहा है। इसी की एक्टिंग करके किताब अली ने बताई थी कि वो कह रहा था कि मैंने मैंने भाग निकल भाग भाग ऐसा करके। तो जब भागे तो वो जब उसने देखा tiger अंदर है घर के, तो उस किसान ने वो दरवाजा बंद करने गया। हालांकि वो बोलता है कि मुझे tiger ने पंजा मारा और मेरी जैकेट में ही लग के रह गया। उसने कुंडी बंद कर दी। अब tiger घर के अंदर रह गया और घर वाले सारे बाहर। फिर फॉरेस्ट की टीम बुलाई गई और उसके बाद बहुत, कभी वो इस कमरे में घुस रहा था, कभी इस कमरे में घुस रहा था, कभी वरांडे में घुस रहा था। इस बारे में मैंने एक वीडियो भी, डॉक्यूमेंट्री स्टाइल में एक वीडियो बनाया हुआ है, वो भी आप पीलीभीत tiger reserve Vivek Awasthi लिखोगे, दो तीन ही वीडियो है मेरे पीलीभीत के, तो आ जाएगा। बाद में फिर फॉरेस्ट की टीम ने बड़ी देर में, क्योंकि पहले शायद डॉक्टर्स ने मना कर दिया कि ये जुवेनाइल लग रहा है, हम नहीं कर पाएंगे। फिर दुधवा से टीम आई शायद, अगर मेरे दिमाग में दो तीन बातें मिक्स नहीं हो रही हैं तो, क्योंकि एक केस में ऐसा हुआ था। तो फिर उन डॉक्टर्स ने ट्रैंकुलाइज किया, भीड़ पे, भीड़ को खदेड़ा, भीड़ ने पथराव भी किया था, शायद ये दूसरा केस है कि वो, तो उसमें भी घर के अंदर घुसने वाला जो केस मैं बता रहा हूँ आपको, जो अभी चंपारण से स्टार्ट हुआ, तो वो उस दिन भी हुआ। अभी मैं आपको एक घर भी दिखाऊंगा जहां लेपर्ड घर में आके घुस गया था और हमारा ही जो स्टाफ है भूरी, उसने उसको पकड़ा था। उसके बारे में मैंने एक वीडियो बनाया है। ये घर है भूरी का, जो आपको राइट हैंड साइड में दिख रहा है, और वो घर जिसमें वो घुसा था वो आगे है, मैं चल के दिखाता हूँ। तो फिर बाद में इस, इसका भूरी का वीडियो है मेरा, आप देखोगे भूरी और Vivek Awasthi लिख देना तो आ जाएगा। पीलीभीत में ही अभी एक किस्सा ये हुआ कि एक बाघ पहले आके एक इलाके में उसने डेरा डाल दिया दस दिन से। दिन में वो खेतों में नजर आता और रात को शिकार कर लेता, कभी दो बछड़े मार दिए, फिर कुछ मार दिए। अच्छा, उसके पहले एक टाइग्रेस आ गई थी, वो गई कुछ दिन बाद, तो ये tiger आ गया और इसकी एज बाद में फॉरेस्ट वालों ने बताई करीब पाँच साल की है, मतलब फुल्ली ग्रोन tiger. और गांव वाले घर के अंदर, क्योंकि उन्हें पता है उनके खेतों में तो tiger घूम रहा है। पीलीभीत में तो ये घटनाएं ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की बहुत ही ज़्यादा हो रही है, तो क्योंकि गन्ने के खेत भी होते हैं, उनको शेल्टर भी मिल जाता है और खेतों में आसान शिकार मिल जाता है। तो ये वो tiger हैं, हालांकि ये आदमी को नहीं मार रहे, लेकिन ये वो है जो जेंटलमैन से बदमाश बनने की उसमें है। और उनका ये ब... ये देखिए अपने रिजॉर्ट के पीछे कितना बढ़िया चंद्रमा दिख रहा है, ये बोर्ड दिख रहा है अपने रिजॉर्ट का, और ये देखिए चंद्रमा। मैं थोड़ा सा आगे जाके आपको घर दिखा रहा हूँ।
जो जहाँ पे लेपर्ड घुस गया था। और वो देखिए दूर जो लाइट्स दिख रही हैं वो अपने रिजॉर्ट की हैं, जंगली रिजॉर्ट राजाजी नेशनल पार्क। और कितना बढ़िया सीन दिख रहा है देखिए आप, पीछे चंद्रमा, नीचे लाइट्स और पूरा घुप अंधेरा। ऊपर ही हमने नाइट कैंपिंग की थी अभी परसों। तो अभी मैं जो आपको बता रहा था कि ये tiger ऐसा क्यों कर रहे हैं, ये इसलिए कर रहे हैं कि टेरिटरी श्रिंक हो रही है, कि अब उनको खाना मिल ही नहीं रहा है। तो देखो कोई भी हो, जानवर हो या इंसान, भूखा तो नहीं रह सकता। अब जो कमजोर बाघ हैं जिनको कि खदेड़ दिया जाता है स्ट्रांग बाघों के द्वारा, तो वो क्या करते हैं, अब जंगल जंगल के अंदर जाने की उनकी हिम्मत नहीं हो रही है। अब आप इस जगह को ही देखो, सामने मैं आपको लाइव एग्जांपल दिखा रहा हूँ। लेफ्ट हैंड साइड में जहां मेरी फिंगर है, ये tiger territory है, ये नोन tiger territory है, यहाँ कैमरा ट्रैप्स में tiger रिकॉर्ड होता है। अब यहाँ पे अभी फिलहाल तो एक टाइग्रेस और तीन कब्स हैं, अभी उनमें झगड़ा हुआ नहीं क्योंकि माँ के साथ ही है, झगड़ा होगा। अब तीन tiger हैं जो बच्चे, उनमें से जो कमजोर होगा वो कहाँ जाएगा? उसको ये सामने का जंगल नजर आएगा, या तो वो अपने जंगल में उधर चला जाएगा क्योंकि उसे नहीं मालूम है कि ये tiger reserve है, ये सिविल फॉरेस्ट है, ये बात tiger को नहीं मालूम है। हाँ, उसको एक बात मालूम है कि जहां वो रहता है वहां पे जंगल है, जहां पे घर, जहां पे पूरा जंगल है, और ये जो सामने का इलाका है यहाँ से उसको इंसान घूमते नजर आते हैं, कुछ कुछ लाइट्स दिखती हैं, जैसे कि ये लाइट्स दिख रही हैं, बस उसको ये फर्क मालूम चलता है कि वो दूर दूर तक ऊपर आपको कुछ लाइट्स दिख रही हैं। इस इन लाइटों की वजह से वो नहीं आता। लेकिन अगर यहाँ पे उसको खदेड़ दिया जाएगा, अब जिंदा तो उसको रहना है, फिर वो क्या करेगा, यहाँ जाएगा। डियर वगैरह यहाँ भी हैं, यहाँ भी पकड़ सकता है, लेकिन इन बिटवीन उसको क्या मिल जाएगा, आसान शिकार मिल जाएगा। जैसे कि अभी मुझे दिख रही है एक गाय नदी में, अभी दिखी थी मुझे दूर से, मैं दिखाता हूँ आपको। अब जब उसको गाय घूमती, जब वो नीचे निकलेगा और उसको यहाँ पे गाय घूमती दिख जाएगी तो वो क्यों मारेगा। ये देखिए, ये है जहां मैंने ये फोकस मारा, ये गाय घूम रही है, ठीक है ना। अब ये गाय नदी में घूम रही है और अभी tiger निकलेगा, भूखा है, मार देगा। फिर वो कहेगा अरे भाई ये तो ठीक है, फिर वो बाड़े में जाके भी मारेगा कि ये तो भाग नहीं पाती तेजी से, ज्यादा प्रोटेस्ट भी नहीं कर पाती, तो मारो। इस तरीके से वो पीलीभीत वाले tiger है कि जो इंसानों को नहीं मारे। दस दिन से गांवों में खेतों में घूम रहा है, इंसानों को तो रोज ही देख रहा होगा। जब इंसान ने उसे देखा है, उससे पचास बार उसने इंसानों को देखा होगा। तो है अभी भी जेंटलमैन, लेकिन मजबूर है। सूट बूट पहन के निकला है, लेकिन उसको मजदूरी करनी पड़ रही है खेतों में, क्योंकि उसको जहां के लिए वो बना है वहां रहने नहीं दिया जा रहा स्ट्रांग बाहुबलियों के द्वारा।
तो इस तरीके से वो अभी घुस रहे हैं। तो दस दिन से डेरा जमा के बैठा, फॉरेस्ट वाले आए, खदेड़ने की कोशिश कर रहे हैं, पटाखे चलाते हैं, हवाई फायर करते हैं, कभी कभी तो लौट जाते हैं जंगल में, कभी कभी नहीं लौटते हैं। ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं और बढ़ते ही जाएंगे। जैसा कि मैंने बताया है कि ये ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट मैं बार बार बोलता हूँ, बढ़ता जाएगा। इसका सोल्यूशन है एनिमल शिफ्टिंग। tiger को शिफ्ट करो, उसके शिकार यानी चारे को भी शिफ्ट करो और प्लेस कर करके कि भाई इस इलाके में इतने tiger जाने हैं, पूरा आर एन डी करो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट। देखिए दोस्तों, ये जो पहाड़ के ऊपर आपको घर दिख रहा है, इसमें नहीं था, इसके नीचे जो लाइट दिख रही है नदी के किनारे, इस घर में आके लेपर्ड बैठ गया था और फिर भूरी ने पकड़ के उसको त्रिपाल डाला था और त्रिपाल डाल के पकड़ लिया था और उसके बाद फिर वो फॉरेस्ट वालों की टीम उसे ले गई थी चिड़ियापुर। चलिए गाड़ी बैक कर लेता हूँ। मैं जा तो रहा था अपने रिजॉर्ट में, आपको दिखाने के लिए आ गया था। ये देखिए रोशनी में जो घर दिख रहा है यही घर है। एक गाड़ी खड़ी हुई है। अब देखिए वो जो दो लाइटें दिख रही है, राइट हैंड साइड का जो मकान दिख रहा है आपको, ये मेरी फिंगर की सीध में दो लाइटें दिख रही हैं, देखिए ये, तो ये राइट वाला जो है जहाँ मेरी फिंगर आपको नजर आ रही होगी, इसमें अकेली लेडी रहती है करीब सिक्सटी फाइव ईयर्स की। बच्चे आते जाते हैं लेकिन वैसे वो अकेली ही रहती हैं। तो गांव में भाईचारा बहुत है, किसी को मदद करनी है, सामान लाना है, तो जैसे वो लाइट दिख रही है राजू के घर की दिख रही है जो हमारे रिजॉर्ट के ठीक सामने है, हमारे रिजॉर्ट से वो घर भी दिखता है उनका। तो वैसे वो खुद भी लाती है, एक्टिव है, लेकिन अगर किसी को ज़रूरत है, अगर एक आवाज़ भी लगाए तो राजू पहुंच जाएगा। ऊपर दस पंद्रह घर है, महिपाल, सतपाल, एक हरिमोहन, एक और नाम है एक बंदे का, वो भी ऊपर रहता है। और ये राइट हैंड साइड में पड़ोसी tiger भी है, पड़ोसी ही है। ऊपर देखिए वीनस दिख रहा है, वो देखिए जो आपको तारा दिख रहा है वो वीनस है। और यहाँ देखिए एकदम अंधेरा है, कोई भी मकान नहीं है, क्योंकि ये राजा जी tiger reserve का कोर एरिया है और इसके ठीक सामने है सिविल फॉरेस्ट। इस तरीके से भाईचारा चल रहा है। tiger के सामने गाय घूम रही है। अभी जो है गाय घूम रही है, आप अभी मैंने दिखाई थी, क्या उसको tiger नहीं देख रहा होगा? सामने ही तो tiger है, पक्का उसको देख रहा होगा। उसके बावजूद वो मेहनत करके सांबर डियर मारेगा, बार्किंग डियर मारेगा, स्पॉटेड डियर मारेगा, वो यहाँ नहीं आएगा। ये ये कलेजा सिर्फ tiger का ही है, आप मानो या ना। देखिए पिकॉक की कॉल हुई और इस टाइम पे पिकॉक की कॉल नॉर्मल कॉल नहीं होती, वो उसने कुछ ना कुछ अलर्ट किया है। tiger अगर मूव करने लगेगा तो बहुत जोर जोर से बोलने लगेगा, अगर उठा हल्का सा उठ के खड़ा हुआ तो एक बार उसने कॉल करी।
तो जब मैं बता रहा था आपको कि अगर tiger की जगह कोई दूसरा होता या उतना पावरफुल इंसान भी होता ना, तो वो ज़्यादा अटैक कर देता, लेकिन tiger नहीं करता था। पीटर बर्न ने बताया कि कितनी बार हुआ कि जहां वो सो रहे थे उनके पीछे से tiger निकल गया। अब उनको कैसे मालूम चला? पग मार्क देख के मालूम चला होगा, सुबह उठे होंगे, लेकिन उस tiger ने उनको नहीं छेड़ा। तो चलिए दोस्तों, आ गया मैं अपने रिजॉर्ट की तरफ। वो दिख रहा है सामने रिजॉर्ट, चलता हूँ। और ये देखिए चंद्रमा, गजब ही व्यू है। ये देखिए, अच्छा नहीं है, मुझे लगा खरगोश है, खरगोश नहीं है तो लैपविंग है, टिटहरी। ये जमीन में ही अंडे देती है, पेड़ पे नहीं बैठ पाती है। चलिए इसके बारे में भी एक आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। ये आपको दिख रही है, ये दिख रही है, ये जमीन में जो बड़ी बैठी है, ये सामने बैठी है, ये आदमी पे भी अटैक कर देती है, टिट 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 करके भागती है, आप जानते होंगे इसको। ये देखिए अभी सोच रही है क्या चक्कर है भाई, ये गाड़ी क्यों रुक गई, क्योंकि इसके अंडे आसपास ही होंगे। ये देखो उड़ी, क्यों पेड़ों पर नहीं बैठ पाती, जमीन पे ही क्यों घोंसला बनाती है, रात को दिन में जमीन पे ही क्यों रहती है? क्योंकि ये पर्चिंग नहीं कर पाती। पर्चिंग उसको बोलते हैं जब आपने कभी सोचा है कि पक्षी, क्योंकि मैं गाड़ी बंद करके बोलता हूँ, आपने कभी सोचा है कि पक्षी रात को पेड़ पे सोते हैं, गिरते क्यों नहीं है? ये मेरा बायोलॉजी में चैप्टर था। वो इसलिए नहीं गिरते कि जैसे ही वो बैठते हैं, ऐसे पंजा उन्होंने पकड़ा और जैसे ही लोड डाला और ये जो, तब तक ये लॉक नहीं खुलेगा, इसको बोलते हैं पर्चिंग। और ये लैपविंग के पास वो एबिलिटी नहीं है, ये केपेबल, लैपविंग केपेबल नहीं है पर्चिंग करने का। तो अगर ये पेड़ पे बैठेगा तो गिर जाएगा, इसलिए मजबूरी में ये ज़मीन पर रहता है। तो भगवान ने ही बनाया, लेकिन ऐसा बनाया कि अंडे भी उसी कलर के देता है जिस कलर की ज़मीन होती है। तो अगर आप बहुत ध्यान से नहीं देखोगे, तीन अंडे देता है तो आपको मालूम ही नहीं चलेगा। और बहुत ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं करता घोंसले के नाम पे, थोड़ा सा उस जगह को एक कटोरी के शेप में बनाएगा, दो चार घास, बस उसमें अंडे दे देगा। हस्बैंड वाइफ दोनों, मेल फीमेल दोनों उसकी केयर करते हैं। एक जाएगा शिकार पे, आप अगर उसके पास गलती से चले जाओगे टिट टिट करके आपके सिर पे पंजा मारने की कोशिश करेगा। कुत्ता जाएगा, कोई जानवर जाएगा, ये हमला कर देते। टिटहरी बहुत ब्रेव होती है, लेकिन उसकी मजबूरी है ज़मीन पे रहने की, क्योंकि इसको पर्चिंग भगवान ने दी नहीं है, तो क्या हो, कुछ सोच के ही किया होगा। तो चलिए दोस्तों, Night Drive आपकी बहुत दिनों से डिमांड थी, Night Drive भी हो गई, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन भी शेयर कर दी। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram. दोस्तों खरगोश के बारे में बात कर रहे थे, ये देखिए बैठा है हेयर खरहा, एकदम एकदम जंगली रिजॉर्ट के सामने ही है। ये देखिए, ये जंगली रिजॉर्ट है और ये बैठा है जंगली खरगोश। ये देखिए, हिल डुल नहीं रहा है। ये सोच रहा है कि मैंने इसको देखा नहीं है।